अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए मार्च 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि मार्च मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आपकी क्या एनर्जीज होंगी, फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप मार्च मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और बहुत सारे लोगों का नीचे कमेंट सेक्शन पे सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें। तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपके नाम के हिसाब से राशि हो, लगन हो, मून साइन हो या फिर सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं मार्च 2024 की Love Tarot Reading. चलिए Aquarius, आप लोगों के लिए देखें कि मार्च 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है पॉज। और ये कार्ड कहता है कि या तो आपके Relationship में कुछ टाइम से मार्च स्टार्टिंग में या मार्च मंथ में एक पॉज आ रहा है, या फिर हो सकता है कि एक पॉज आप लेना चाह रहे हैं। और सरफेस लेवल के लिए नाइट ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि इसी वजह से या फिर अदरवाइज आप काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल होते हुए दिख रहे हैं। इनफैक्ट देखिए कुछ हो सकता है कि थोड़ा सा सेंसिटिव भी हो रहे हैं, जहाँ पे छोटी-छोटी सी बातें आपको अपने Partner की या अदरवाइज भी इफेक्ट कर रही हैं, बुरी लग रही हैं और कहीं एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रहते हुए दिख रहे हैं, कहीं इतने रियलिस्टिक, इतने प्रैक्टिकल भी आप नहीं रहते हुए दिख रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी एक पॉज आ रहा है या फिर ले रहे हैं और इसी वजह से या फिर अदरवाइज भी काफ़ी इमोशनल, काफ़ी सेंटिमेंटल हो रहे हैं, कहीं इमेजिनरी वर्ल्ड में रह रहे हैं, थोड़े से सेंसिटिव भी होते हुए दिख रहे हैं और इसी वजह से या अदरवाइज मेंटल हेल्थ का कार्ड कहता है आप थोड़ा सा यू नो मेंटली परेशान हो रहे हैं। इस कार्ड में लिखा हुआ है mental illness, addiction and trauma. तो कुछ चीज़ों को आप बहुत ज़्यादा दिल पे लगाते हुए दिख रहे हैं, कुछ चीज़ों को लेकर हर्ट होते हुए दिख रहे हैं। मेंटल इलनेस का card literally you know mentally ill होने की बात नहीं करता है, लेकिन जब हम ओवर थिंकिंग करते हैं और ओवर थिंकिंग की वजह से नेगेटिव फ्रेम ऑफ माइंड में जाते हैं, परेशान होते हैं, तब कहीं यू नो एक तरीके की वो मेंटल इलनेस होती है और कुछ ऐसी एनर्जीज आपकी रहती हुई दिख रही हैं।
इसमें एडिक्शंस भी लिखा हुआ है, तो हो सकता है कि मन ही मन आपको ऐसा लग रहा है कि Partner की आदत पड़ गई है और कहीं you know ये आदत आपको बहुत परेशान कर रही है। एस ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड अगेन यही कहता है कि इमोशनली बहुत लो फील कर रहे हैं। कहीं हो सकता है कि डिप्रेसिव सी, देखिए डिप्रेशन बहुत बड़ा एक वर्ड होता है, नॉर्मली मैं यूज़ नहीं करती हूँ तो मैं ये नहीं कह रही हूँ कि डिप्रेशन हो रहा है, लेकिन एक वैसी सी एनर्जीज होती है ना जहाँ पे किसी चीज़ में मन नहीं लग रहा है, किसी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे हैं। और फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड you know इसी चीज़ को और ज़्यादा कंफर्म करता है कि आप उतना ज़्यादा किसी भी चीज़ में अगेन मैं कहूँगी इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं कर रहे हैं, आपके मूड स्विंग्स हो रहे हैं। हो सकता है कि नए सिरे से चीज़ों को शुरू करना चाह रहे हैं अपनी लाइफ में, नहीं कर पा रहे हैं। एंड कहीं बहुत एक प्यार, बहुत एक मोहब्बत, बहुत एक लव आप अपने Partner के लिए महसूस करते हुए दिख रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि ओवर एक्सप्रेस कर रहे हैं और ज़्यादा मुझे रहता हुआ दिख रहा है कि आप उनको उतना एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं, क्योंकि देखिए फोर ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहीं बैक सीट लेने की बात करता है, विड्रॉ करने की बात करता है। तो फिर से मैं कहूँगी आप बहुत एक प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, लेकिन Partner को उतना नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं। ड्रीमिंग का कार्ड कहता है कि बहुत ज़्यादा उनके ख्यालों में खोए हुए रहते हुए दिख रहे हैं, बहुत ख्वाब देख रहे हैं। और देखिए यहाँ पे नाइट ऑफ कप्स का कार्ड भी सिमिलर सी एनर्जीज को रिप्रेजेंट करता है। तो ओवरऑल अगर मैं आपके लिए Aquarius मार्च मंथ की एनर्जीज देखूं, यानी कि आप क्या महसूस कर रहे हैं, तो बहुत एक इमेजिनरी से वर्ल्ड में रह रहे हैं, बहुत ज़्यादा ख्वाब देख रहे हैं, सपने देख रहे हैं, बहुत चीज़ों को फैंटेसाइज कर रहे हैं और कहीं बहुत एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। फिर से कहूँगी कुछ हो सकता है ओवर एक्सप्रेस कर रहे हैं, लेकिन ज़्यादा मुझे दिख रहा है कि नहीं इतना आप एक्सप्रेस कर रहे हैं। एक पॉज आ रहा है या फिर ले रहे हैं और एक एडिक्शन, एक बहुत आदत सी आपको ऐसे लग रहा है कि अपने Partner की पड़ गई है। और अब देखते हैं Aquarius की Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो हो सकता है पीछे वो ज़्यादा सोशलाइज कर रहे थे, काफ़ी सारे लोगों से कनेक्ट कर रहे थे, बातचीत कर रहे थे, या पार्टी, सेलिब्रेशन और इस तरीके की एक्टिविटीज़ उनकी लाइफ में चल रही थी। और मार्च स्टार्टिंग में कहीं इन्हीं एक्टिविटीज़ से वो थोड़ा सा अपने आप को बाहर निकालना चाह रहे हैं, यानी कि वो अवॉइड कर रहे हैं इन पार्टीज़ या फिर इन सेलिब्रेशंस या जो भी लोगों के साथ वो सोशलाइज कर रहे थे, इन चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड करते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए कार्मिक लेसन का card past lessons repeating itself की बात करता है। तो कहीं देखिए किसी तरीके की एक रियलाइजेशन उनको होती हुई दिख रही है, जहाँ पे उनको ऐसा लग सकता है कि आपका और उनका कनेक्शन कार्मिक है और कुछ चीज़ें बार बार रिपीट हो रही हैं जो उनको किसी चीज़ की इंडिकेशन दे रही हैं। और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज़ ओपन गेट का कार्ड कहता है कि पीछे अगर आप दोनों के बीच में दरवाज़ा बंद हुआ या फिर हमने आपके लिए देखा कि पॉज एक आ रहा है या फिर आप ला रहे हैं, तो कहीं you know वो दरवाज़ा आपके और अपने बीच का खोलना चाह रहे हैं। देखिए इस कार्ड में लिखा हुआ है right timing aligned with life path, तो कहीं उनको ऐसा लग सकता है कि आपके और उनके Relationship के नेक्स्ट लेवल पर जाने के लिए या फिर एक दूसरे के साथ होने के लिए यही राइट टाइम है और कहीं आपकी और उनकी एनर्जीज अलाइन है। और देखिए कार्मिक लेसन में हमने देखा ही, उनको ऐसा लगता है कि आपका और उनका कनेक्शन कार्मिक है और शायद इसीलिए देखिए लॉन्ग टर्म वो आपके साथ चाह रहे हैं, सोच रहे हैं और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ फैमिली को इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर फैमिली की एक इन्वॉल्वमेंट रह रही है। और यहाँ पे देखिए सिक्स ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि लिटरली हो सकता है कि आपको कन्विंस करें या फिर ऐसा वो चाह रहे हैं। डीपर लेवल के लिए letting go, release and let go का card moving on, releasing the past की बात करता है। तो देखिए यहाँ पे एक दो मीनिंग्स हो सकते हैं इस कार्ड के। जैसे कि अभी मैंने आपको बताया, जो भी चीज़ें आप दोनों के बीच में ठीक नहीं चल रही हैं, इश्यूज़ हैं, मसले हैं, प्रॉब्लम्स हैं, उनको let go करके, उनको रिलीज़ करके वो इस Relationship को बेटर करना चाह रहे हैं और कहीं you know आपसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, लिटरली आपको कन्विंस कर रहे हैं। जब भी, भी ये कार्ड आता है मैं कहती हूँ आप दोनों में से कोई एक जन लिटरली भीख मांग रहा है Relationship की, क्योंकि आपके Partner के लिए है तो ज़्यादा आपके Partner के लिए रहता हुआ दिख रहा है कि लिटरली you know हो सकता है कि कुछ Aquarius के Partner भीख मांगे वापस आने के लिए, चीज़ों को ठीक करने के लिए। और अगर ऐसी एनर्जीज नहीं है तो कहीं कन्विंस तो आपके Partner आपको कर ही रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि you know वो ऐसा करना चाह रहे हैं, यानी कि आपको कन्विंस करना चाह रहे हैं, लिटरली आपसे Relationship की के लिए बैक करना चाह रहे हैं, लेकिन आ, कर नहीं रहे हैं। कितनी बारी होता है ना कि हम चाहते हैं लेकिन कर नहीं पाते हैं, और कितनी बारी जो हम चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड हम एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं, यानी कि हमारे थॉट्स और एक्शंस अलाइन होते हैं, कई बारी हमारे थॉट्स और एक्शंस नहीं अलाइन होते हैं। तो इस तरीके की भी एनर्जीज Aquarius आपके Partner की रह सकती हैं। ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। और अब देखते हैं Aquarius की मार्च मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए मार्च स्टार्टिंग के लिए सिक्स ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि जो भी आप दोनों की एनर्जीज हों, कहीं आप दोनों ही अपने अपने लेवल पे दूसरे जन को मिस कर रहे हैं, काफ़ी you know एक Love, केयर, प्यार, मोहब्बत एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं।
फिर से कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब Aquarius के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आप लोग एक दूसरे से कनेक्ट कर रहे हैं, बातचीत हो रही है और किसी लेवल पे एक्सप्रेस कर रहे हैं या नहीं भी कर रहे हैं, बट मन में एक प्यार मोहब्बत रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए फिर से मैं कहूँगी कि मन में काफ़ी एक प्यार मोहब्बत है और हो सकता है कि कुछ इश्यूज मसले हैं उसकी वजह से उतना नहीं कनेक्ट कर पा रहे हैं। डीपर लेवल के लिए स्पाइस इट अप का card add spice and change it up का कार्ड कहता है। शायद मन ही मन आप दोनों को इस चीज़ का एहसास हो रहा है कि थोड़ा सा चीज़ें बहुत बोरिंग हो रही हैं आप दोनों के बीच में, एक बोर्डम है, मोनोटोनस सी एनर्जीज हैं और उसको स्पाइस इट अप करने की ज़रूरत है, एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट लाने की ज़रूरत है। लेकिन इसके बावजूद भी आप लोग कहीं बहुत सेफ सिक्योर होके इस Relationship में आगे बढ़ रहे हैं, यानी कि कहीं एक एंथुजियाज्म एक्साइटमेंट मुझे नहीं रहता हुआ दिख रहा है। आप लोग रिस्क नहीं ले रहे हैं, नहीं लेना चाह रहे हैं, बहुत सेफ सिक्योर होके आगे बढ़ना चाह रहे हैं। मैं ऐसा भी कह सकती हूँ, जब तक कि हंड्रेड परसेंट श्योर ना हो आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक एक्शन इनिशिएटिव नहीं ले रहे हैं। और देखिए मन ही मन आप दोनों को इस चीज़ का एहसास है कि आप दोनों का कोई ना कोई तो सोल लेवल पे कनेक्शन है, एक सोलमेट वाली फीलिंग, Twin flame वाली फीलिंग आप दोनों ही एक दूसरे के लिए महसूस कर रहे हैं। लेकिन फिर से कहूँगी इसके बावजूद भी एक you know action initiatives हो सकता है कि उस तरीके से ना ले रहे हों, क्योंकि ये कार्ड भी कहीं पॉज लेने की बात करता है। या तो देखिए एक पॉज आ रहा है मिड मार्च में, या फिर you know बहुत एक सोच समझ के एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं, बहुत एक प्लानिंग स्ट्रेटजी करके एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और जाहिर सी बात है, देखिए अगर इतना ज़्यादा सोच सोच के चीज़ों को डील करेंगे, इतना hundred percent sure you know होने पे फोकस करेंगे, तो कहीं नॉर्मल सेल्फ तो हो नहीं पाएंगे। क्योंकि अगर हम नॉर्मल सेल्फ को देखें तो आप दोनों ही एक दूसरे के साथ कनेक्ट करना चाह रहे हैं, आप दोनों ही एक दूसरे से you know एक लव केयर फील कर रहे हैं। तो अगर you know फिर से कहूँगी सोच के चलेंगे तो बहुत नॉर्मल चीज़ें नहीं रहेंगी और हार्ट ब्रेक भी रहेगा। तो कहीं किसी लेवल पे एक हार्ट ब्रेक वाली एनर्जीज एंड मार्च के लिए रहती हुई दिख रही हैं और इसके लिए सब Aquarius उनके Partner के लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे। लेकिन हार्ट ब्रेक ब्रेक के ऊपर क्वीन ऑफ पेंटिकल्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि शायद बहुत प्रैक्टिकल, बहुत रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे हैं और जो मैंने अभी आपको बताया कि सेफ सिक्योर होकर चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, इसी वजह से नॉर्मल सेल्फ नहीं हो पा रहे हैं और इसी वजह से कहीं you know issues और मसले भी रह रहे हैं। तो नटशेल में मैं आपको यही कहूँगी Aquarius कि सेफ होके चलना बहुत अच्छी बात होती है। हमें you know अपना प्रैक्टिकल रियलिस्टिक तरीके से चीज़ों को डील करना चाहिए, लेकिन इतना भी प्रैक्टिकल रियलिस्टिक नहीं होना, हो जाना चाहिए कि जो हम फील कर रहे हैं, महसूस कर रहे हैं, हम उसको ही ना अगेन कहूँगी महसूस कर पाएँ और कहीं हम अपने दिल की आवाज़ को ना सुन पाएँ और हम फिर परेशान हों या फिर चीज़ों को लेकर मायूस हों। तो यहाँ पर मैं नटशेल में आपको यही कहना चाहूँगी कि हार्ट और माइंड का बैलेंस रखें। जितना आप प्रैक्टिकल हो रहे हैं उतना ही कहीं अपनी दिल की भी आवाज़ को सुनें, अपने दिल की आवाज़ को एकदम से स्नब ना कर दें और सिर्फ और सिर्फ लॉजिकल प्रैक्टिकल बेसिस पे चीज़ों को ना करें। फिर से कहूँगी एक बैलेंस ज़रूर लेकर आएँ। तो ये था Aquarius आप लोगों के लिए मार्च 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।